Hello and welcome to my YouTube channel GK Drunker. मैं संतोष कुमार आप सबका अपने इस यूट्यूब चैनल GK Drunker में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि कल हम लोगों ने एक पोल किया था जिसमें सबसे ऊपर ज्योग्राफी ने अपना परसेंटेज लेकर छः बजे शाम तक आया था, तो कहे गए बातों के अनुसार आज मैं ज्योग्राफी को शुरू से स्टार्ट करने जा रहा हूं। तो इसी दौर में सबसे पहले universe and the solar system के विषय में हम लोग पढ़ेंगे। यूनिवर्स एंड सोलर सिस्टम में हम लोग पढ़ाई करेंगे बिग बैंग थ्योरी के विषय में कि बिग बैंग थ्योरी होता क्या है, बिग बैंग थ्योरी आया कब, किसने दिया, बिग बैंग थ्योरी किस प्रकार से हेल्पफुल है, इसके विषय में पढ़ाई करेंगे। फिर हम लोग पार्टिकल्स के विषय में पढ़ेंगे, फिर एटम्स के विषय में पढ़ाई करेंगे, फिर मॉलिक्यूल्स, फिर गैसीशियस क्लाउड, फिर स्टार्स, फिर गैलेक्सीज के विषय में पढ़ाई करेंगे। फिर फाइनली हम लोग सोलर सिस्टम और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लानेट हमारे सोलर सिस्टम का अर्थ के विषय में हम लोग पढ़ाई करेंगे। इसके बाद फिर दूसरे चैप्टर में हम लोग अर्थ के विषय में पढ़ाई करेंगे, जिसमें हम लोग लिथोस्फीयर के विषय में पढ़ेंगे। लिथोस्फीयर को हम लोग जियोमॉर्फोलॉजी भी कहते हैं। इसके बाद हम लोग फिर से एटमॉस्फेयर के विषय में पढ़ेंगे, जिसको हम क्लाइमेटोलॉजी कहते हैं। इसके बाद फिर हम हाइड्रोस्फीयर, पानी के विषय में पढ़ाई करेंगे, जिसे हम ओशियनो जिसमें जिसे हम ओशियनोग्राफी कहेंगे। फिर इसके बाद आता है ज्योग्राफी का नेक्स्ट पार्ट, जिसमें इकोनॉमिक एस्पेक्ट के विषय में पढ़ाई करेंगे, जहां पर आप हम लोग एग्रीकल्चर, माइनिंग, इंडस्ट्रीज इसके विषय में पढ़ाई करेंगे। फिर हम इंफ्रास्ट्रक्चर, सर्विसेज, इन चीज़ों के विषय में पढ़ाई करेंगे। आफ्टर that फिर ये दौर आता है इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट का। इन्वायरमेंटल एस्पेक्ट में हम लोग सबसे पहले फिर पढ़ाई करेंगे इकोसिस्टम के विषय में कि इकोसिस्टम है क्या, फिर पॉल्यूशन के विषय में पॉल्यूशन क्या होता है, पॉल्यूशन के प्रकार कितने हैं, पॉल्यूशन किस प्रकार से आज बढ़ते टेम्परेचर को लेके एक मतलब बहुत ही बड़ा ये बन गया है। फिर से डिफरेंट पॉल्यूशंस, मतलब ये सभी चैप्टर तो हैं लेकिन ये सभी माइनर चैप्टर में से आते हैं, लाइक पॉल्यूशंस। फिर ग्लोबल वार्मिंग बहुत ही हॉट टॉपिक है। आज जिस तरह से हमारे अर्थ एंड एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, तो इसमें ग्लोबल वार्मिंग एक अपना इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, जिसमें हम लोग अपने डीड्स को इतना ज़्यादा लग्जीरियस बना लिए हैं कि जो हमारे ग्लोबल वार्मिंग में एक बड़ा कहीं ना कहीं कारण बनता जा रहा है। फिर हम इसके बाद सस्टेनेबल डेवलपमेंट के विषय में पढ़ाई करेंगे। फिर से हमारा लास्ट एंड फाइनल पोर्शन जो आता है वो है ह्यूमन ज्योग्राफी का। ह्यूमन ज्योग्राफी में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे कि पॉपुलेशन क्या होता है, पॉपुलेशन बढ़ता है किस प्रकार से। फिर डिफरेंट कल्चर्स के विषय में पढ़ाई करेंगे, फिर डिफरेंट लैंग्वेजेस के विषय में पढ़ेंगे, फिर सेटलमेंट्स के विषय में पढ़ेंगे। फिर हम वो सारे फाइनल चैप्टर्स हमारे हुए। फिर हम उसी के दौर में जो हमारा एक यूनिट्स तैयार होके होता है, तो उसमें सबसे पहले earth and solar system and universe आता है, फिर से जियोमॉर्फोलॉजी आता है, फिर क्लाइमेटोलॉजी आता है, फिर ओशियनोग्राफिक और बायोजियोग्राफी, ये फिजिकल ज्योग्राफी के पार्ट्स हैं जिसके विषय में हम पढ़ाई करेंगे। फिर फिजिकल सॉरी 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 फिर फिजिकल जियोग्राफी वो वर्ल्ड के लिए आता है, जहाँ पर हम earth, solar system, universe, geomorphology, climatology, oceanography और बायोजियोग्राफी के विषय में पढ़ेंगे। फिर वो एक फिजिकल जियोग्राफी इंडिया के लिए आता है, जिसमें हम फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया पढ़ेंगे, फिर ड्रेनेज सिस्टम के विषय में पढ़ेंगे कि इंडिया का ड्रेनेज पैटर्न क्या है, फिर क्लाइमेट के विषय में पढ़ेंगे इंडिया का हम, फिर इंडिया के सॉइल के विषय में पढ़ेंगे। इसके बाद लास्ट पोर्शन जो बन के आता है economic and human geography, world का भी और इंडिया का भी, ये दोनों का साथ पढ़ेंगे, जिसमें हम ओशियनिक एंड वाटर रिसोर्स के विषय में पढ़ेंगे, नेचुरल वेजिटेशन क्या है भारत का, एग्रीकल्चर के विषय में पढ़ेंगे, मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्स के विषय में पढ़ेंगे, फिर industries, transportation and infrastructure, population और सेटलमेंट। तो इस प्रकार से हमारा ये चैनल, सॉरी, फिर से हमारा इस प्रकार से सिलेबस जो कि सिलेबस का एक पूरा साइकिल जो है कंप्लीट होता है, और जिसमें हम फिर आगे इसके विषय में पढ़ाई करेंगे कि आखिर किस प्रकार से इस चीज़ को पढ़ते हुए आगे हम इसमें बढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि आखिर ज्योग्राफी है क्या। ज्योग्राफी जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ज्योग्राफी दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। एक जियो, जियो आता है, जियो का मतलब अर्थ होता है पृथ्वी। इसके बाद नेक्स्ट आता है ज्योग्राफी के बाद जियो में अर्थ होता है और ग्राफी मतलब, ग्राफी का मतलब डिस्क्रिप्शन होता है कि description of earth, that is the description about the earth is known as geography. इसके विषय में हम लोग पढ़ाई करेंगे। तो फाइनल से फुल डिटेल, फुल मस्ती के साथ, पूरे फुल कंसंट्रेशन के साथ आज शाम से हम लोग नए लेक्चर्स के विषय में, नए लेक्चर्स के साथ पढ़ाई करेंगे। फिलहाल हम लोग बात कर, फिलहाल हम लोगों ने बात किया सिलेबस मोटा मोटी क्या है। यही सिलेबस आपको SSC में देखने को मिलेगा, यही सिलेबस आपको BPSC के एग्जाम्स में, बिहार के डिफरेंट एग्जाम्स, Bihar Daroga हो गया, चाहे बिहार के जितने भी एग्जाम हो, BPSC हो गए, यहीं से आपको देखने को मिलेंगे। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को सिलेबस समझ में आया होगा। आप सिलेबस को बहुत ही थॉरोली रीड करेंगे और हम लोग इतना तो आपसे कहेंगे कि आप जहां पढ़ाई करते हो अपने स्टडी टेबल के सामने इस पूरे सिलेबस को लिख कर आप चिपका दो, जिससे कि आपको सिलेबस के विषय में रिमाइंड रहे कि हाँ सिलेबस आखिर है क्या, हमें क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है। तो फैमिली फिर से मिलते हैं शाम में दूसरे लेक्चर्स के साथ, जहां पर हम आपको, अम, अपने फ्रेश लेक्चर्स, पहला chapter universe and the solar system के साथ आपको वहां पर हम दिखाई, दिखाई देंगे। तब तक के लिए thank you. ख्याल रखें अपना, आसपास स्वच्छता बनाए रखें। धन्यवाद। जय हिंद।